हेलो एवरीवन, मैं VIPIN JAIN, founder of learn equity with vipin jain। आज आपके साथ जिस कंपनी को डिस्कस करने आया हूँ उसका नाम है PATEL ENGINEERING। कंपनी के पास अपनी सेल्स की एट प्रेजेंट पाँच गुना ऑर्डर बुक है और कंपनी को ज़्यादातर ऑर्डर सेंट्रल गवर्नमेंट या पीएसयू से मिले हुए हैं। और देखा जाए तो कंपनी की ऑर्डर बुक का सिक्सटी परसेंट हिस्सा इस समय पावर सेक्टर से आ रहा है और पावर सेक्टर के अंदर जो कैपेक्स है उस कैपेक्स का इस कंपनी को भरपूर फायदा मिल रहा है। और आने वाले समय में क्यों ये कंपनी यहाँ पर मल्टी बैगर होती हुई दिखाई दे रही है, और ऐसा नहीं है कि विजय केडिया जी ने इस कंपनी को लिया है तो ही ये मल्टी बैगर दिखाई दे रही है। कंपनी के अंदर अब बहुत कुछ ऐसा चेंज हो चुका है जो आपकी नज़र में अब आना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है तभी आप इस कंपनी के अंदर मोटा मुनाफा कमा पाएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानते हैं PATEL ENGINEERING के फाइनेंशियल्स, फंडामेंटल्स और साथ ही साथ कंपनी के एट प्रेजेंट क्या स्थिति है, इन सब बातों को आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। PATEL ENGINEERING जिसकी ऑर्डर बुक ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीस की है और जिसमें से लगभग ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ रुपीस के ऑर्डर पावर सेक्टर से आए हुए हैं, यानी कि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए आए हुए हैं। और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स को कंस्ट्रक्ट करने वाली ये देश की लीडर कंपनियों में शामिल होगी, जिस हिसाब से इस कंपनी के पास hydro power projects at present हैं। और देखा जाए तो पावर सेक्टर के इस कैपेक्स का इस कंपनी को भरपूर फायदा यहाँ पर मिल भी रहा है। और ऐसा नहीं है कि कंपनी पावर सेक्टर के अंदर ही प्रेजेंस दिखा रही है, कंपनी इरिगेशन सेक्टर के अंदर भी काम कर रही है, कंपनी रोड बनाने का भी काम कर रही है। तो कंपनी इंफ्रा स्पेस के अंदर भी काफ़ी इस समय एंगेज है। इंफ्रा सेक्टर के अंदर भी कंपनी अलग-अलग तरीके से काम कर रही है। और इस कंपनी ने अपने डेट को भी देखें तो लगातार घटाया है। कंपनी का डेट पिछले फाइनेंशियल ईयर के सेम क्वार्टर के अंदर लगभग टू वन सेवन फाइव करोड़ रुपए का था, जो कि वन नाइन नाइन टू करोड़ रुपए का हो चुका है इस फाइनेंशियल ईयर के सेकंड क्वार्टर के अंदर। और देखा जाए तो इस कंपनी के पास टू वन सेवन फाइव एकड़ लैंड बैंक भी है, जिसकी वैल्यू एट प्रेजेंट लगभग वन थाउजेंड करोड़ रुपए के आसपास कंपनी बताती है। और जिस हिसाब से इस कंपनी के स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स हैं उसी हिसाब से इस कंपनी के स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स भी दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि कंपनी के पास जो ऑर्डर बुक है उसके कारण जो कंपनी की रेवेन्यू विजिबिलिटी है वो कंपनी की सेल्स में अब कन्वर्ट होती हुई दिखाई देती है। बात करें कंपनी की फाइनेंशियली परफॉर्मेंस की या सेल्स फिगर की, तो कंपनी डे बाय डे अपनी परफॉर्मेंस सुधारती जा रही है। दरअसल देखा जाए तो पिछले फाइनेंशियल ईयर के सेम क्वार्टर के अंदर इस कंपनी का आठ सौ तीस करोड़ रुपए का रेवेन्यू था, एट थर्टी सी आर का, जो कि वन जीरो टू वन करोड़ रुपए रिकॉर्ड हुआ है इस क्वार्टर के अंदर। ट्वेंटी थ्री परसेंट की कंपनी के रेवेन्यू में ग्रोथ है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स फोर्टी नाइन करोड़ रुपए का प्रॉफिट बिफोर टैक्स रिकॉर्ड हुआ है, जो कि ट्वेंटी थ्री करोड़ रुपए था पिछले फाइनेंशियल ईयर के सेम क्वार्टर के अंदर। वन वन फोर परसेंट की यहाँ पर ग्रोथ दिखाई दे रही है वाई ऑन वाई बेसिस पर पीबीटी में।
नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो 32 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट है इस क्वार्टर के अंदर, जो कि 19 करोड़ रुपए था पिछले फाइनेंशियल ईयर के सेम क्वार्टर के अंदर। 63% की नेट प्रॉफिट में भी ग्रोथ है कंपनी के यहाँ पर। ऐसी ही परफॉर्मेंस हमें कंपनी की हाफ ईयरली बेसिस पर दिखाई दे रही है। 2139 करोड़ रुपए की सेल्स है कंपनी की हाफ ईयरली बेसिस पर, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर हाफ ईयरली बेसिस पर 1731 करोड़ रुपए की थी, seven seventeen hundred thirty one C R की। तो देखा जाए तो 23% की कंपनी की हाफ ईयरली बेसिस पर सेल्स में ग्रोथ है। यहीं अगर हम पीबीटी की भी बात कर लें तो 127 करोड़ रुपए का पीबीटी है कंपनी का, जो कि 73 करोड़ रुपए था पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर हाफ ईयरली बेसिस पर। इसमें भी लगभग 74% की ग्रोथ है। और अगर हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की भी बात करें तो 50 करोड़ रुपए का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था कंपनी का हाफ ईयरली बेसिस पर, जो 70 करोड़ रुपए हो चुका है, उसमें भी लगभग 38% की ग्रोथ है हाफ ईयरली बेसिस पर। तो कंपनी ने वाई ऑन वाई बेसिस पर और हाफ ईयरली बेसिस पर अपनी परफॉर्मेंस को शानदार दिखाया है, क्योंकि कंपनी के पास अच्छी खासी ऑर्डर बुक है जो आने वाले समय में हमें कंपनी के रेवेन्यू में कन्वर्ट होती हुई दिखाई दे रही है। बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की in the last fiscal year, तो कंपनी ने लगभग 389 करोड़ रुपए का रेवेन्यू क्लॉक किया था, जिस पर कंपनी का पीबीटी 183 करोड़ रुपए का है और कंपनी का पैट 154 करोड़ रुपए का है, जो कि ये बता रहा है कि कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मार्जिन 3.95% का है। और देखा जाए तो कंपनी के लिए फाइनेंशियल ईयर के लास्ट दो क्वार्टर काफ़ी अच्छे साबित होते हैं, क्योंकि कंपनी ने पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो 3891 करोड़ रुपए की सेल्स रिकॉर्ड की है, उसमें से लगभग 44% हिस्सा फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट दो क्वार्टर से आया था, क्योंकि कंपनी ने एच वन के अंदर लगभग 1731 करोड़ रुपए का रेवेन्यू क्लॉक किया था। तो देखा जाए तो इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर भी ये कंपनी आने वाले दो क्वार्टर के अंदर जो परफॉर्मेंस दिखाएगी वो एट प्रेजेंट के जो दो क्वार्टर गए हैं इस ईयर के, उससे ज़्यादा अच्छी होगी। और देखा जाए तो ये कंपनी इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर 5000 करोड़ रुपीस के आसपास की सेल रिकॉर्ड कर सकती है। और कंपनी का जो करंट मार्जिन है, अगर कंपनी उस पर ही काम करती है तो लगभग 195 करोड़ रुपए का प्रॉफिट दिखा सकती है नेट प्रॉफिट, जिसके कारण इस कंपनी का ईपीएस लगभग 2.52 रुपीस के आसपास जाता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी की बुक वैल्यू एट परसेंट 38.18 रुपीस की है, जो कि फुल फाइनेंशियल ईयर के अंदर लगभग 40 रुपीस के आसपास जाती हुई दिखाई दे रही है। और कंपनी का ईपीएस 2.5 रुपीस का, जो कि ये बता रहा है कि कंपनी की रिटर्न ऑन इक्विटी लगभग 6% प्लस होगी इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर। और देखा जाए तो पास्ट में इस कंपनी ने 62 रुपीज़ का हाई बनाया है अपनी पिछले फाइनेंशियल ईयर की अर्निंग के बेसिस पर। कहने का मतलब 38 रुपीज़ की बुक वैल्यू वाली कंपनी 62 रुपीज़ का प्राइस टारगेट दिखा चुकी है, जो कि अपनी बुक वैल्यू के 1.65 के मल्टीपल पे दिख चुकी है।
उस हिसाब से भी देखें तो ये कंपनी अगर पिछले साल जैसे ही वैल्यूएशन दिखाए तो सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का टारगेट तो कंपनी के लिए रिसेंटली निकल कर आ रहा है। और जिस हिसाब से इस कंपनी की परफॉर्मेंस बढ़ती जा रही है, इस साल भी कंपनी की सेल्स और प्रॉफिट भी बढ़कर आएगा, उस हिसाब से कोई बड़ी बात नहीं है। ये कंपनी आपको अपनी बुक वैल्यू के टू के मल्टीपल पे दिखाई दे, तो जो कि ये बता रहा है ये कंपनी आपको इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर 80 प्लस का टारगेट दिखाने का दमखम रखती है। और अब दरअसल बात करते हैं क्यों ये कंपनी आपको ट्रिपल डिजिट में भी दिखाई दे सकती है। दरअसल एक नज़र उस पर भी डाल लेते हैं। जिस हिसाब से इस कंपनी के पास ऑर्डर विजिबिलिटी है तो उस हिसाब से कंपनी अगले फाइनेंशियल ईयर के अंदर लगभग सिक्स थाउजेंड प्लस करोड़ रुपए की सेल्स दिखा सकती है और कंपनी के प्रॉफिट में भी आपको अच्छी खासी बढ़त दिखाई देगी। और उस कंडीशन में आपको कंपनी की मार्केट कैप टू सेल्स देखा जाए तो टू के मल्टीपल पे भी दिखाई दे सकती है। मतलब ये कंपनी 6000 करोड़ की सेल्स करने वाली कंपनी लगभग आपको 12000 करोड़ रुपए की मार्केट कैप के आसपास भी दिखाई दे सकती है। और कंपनी को अगर 12000 करोड़ की भी मार्केट कैप ना मिले, अगर 10000 करोड़ रुपए की भी मार्केट कैप मिल जाए तो इस हिसाब से इस कंपनी का शेयर प्राइस एक सौ तीस रुपये का निकल कर आता है। देखा जाए तो ये कंपनी आने वाले 12 से 15 महीने के अंदर आपको डेढ़ सौ परसेंट रिटर्न देने की क्षमता दिखा रही है। उस कंडीशन में आपको कंपनी का शेयर प्राइस एक सौ तीस रुपये तक भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और उसके लिए कंपनी को अपने बिल टू बुक रेशो को भी बढ़ाना होगा, सेल्स पर भी ध्यान देना होगा और प्रॉफिट को मेंटेन करना होगा, तभी ये कंपनी यहाँ पर ये सब टारगेट अचीव कर पाएगी। क्योंकि कंपनी के पास यहाँ पर ऑर्डर विजिबिलिटी है, कंपनी के पास एक हेल्दी ऑर्डर बुक है और पावर सेक्टर कैपेक्स का इस कंपनी को यहाँ पर भरपूर फायदा मिल ही रहा है। तो मेरी नज़र में ये कंपनी यहाँ पर आपको अच्छा खासा रिटर्न दे सकती है। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आपको इसको होल्ड करना चाहिए, थोड़ा समय देना चाहिए, क्योंकि कंपनी को इंफ्रा और पावर दोनों ही सेक्टर का यहाँ पर मज़ा मिल रहा है। दोनों ही कंपनी के ऑर्डर बुक में रिफ्लेक्ट हो रहे हैं और दोनों ही आपको आने वाले समय में कंपनी के सेल्स में कन्वर्ट होते हुए दिखाई देंगे। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।